नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से SSE Adair 24-7 के इस ऑफिशल यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है ब्रगू और मैं स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का आज के जबरदस सेशन में जो की इंपोर्टेंट है SSE CGL Foundation के लिए क्या बात है जब सभी साथियों का स्वागत है इसके सेशन में जो की है SSE CGL का और English Point of View पर अगर मैं बात करूँ तो कहीं ना कहीं आप सभी लोग जिस Point of View को हमेशा ही मानते हैं कि English कैसे सुधरेगी उसका पूरा जिम्मेदारी इस batch ने और आपके भाई ने लिए ताबड़तोर तरीके से प आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो पस इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा इतना आप से घुजारिश है ठीक है चलिए क्या बात है पवंत रिशा मीरा आक्षे कितने लोग आज पहली बार आए हैं एक बार थम्स अप पड़ा-फट से एनरजी के साथ ताबर लोग और मैं आपको बता हूँ सेशन के अंत में हम लोग एक दूसरे से बात भी करेंगे और देखेंगे कि सर कैसा रा सेशन ये पता ना ठीक है तो जीरो टू एडवांस लेवल जो है ना आज आपको समझ में आएगा कि हाँ नाउन से जर क्वेशन बनते हैं तो ऐसे बनत तोड़ तरीके से ठीक है शुरू करते हैं तो बहुत बढ़िया आज के दिन की शुरुवात बहतरीन कोट के साथ सक्सेस इस साम आप स्मॉल एफर्ट्स रिपीटेड देखें हमेशा ध्यान रखें यह जो वर्ड है ना रिपीटेड इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है हमारे जीवन में क्यों इंपॉर्टेंट रूल है आपको बताओं क्योंकि इस एफर्ट शब्द का मतलब क्या होगा या रिपीटेड वर्ड का मतलब होगा है यहां पर प्रेक्टिस बच्पन में हमने कहीं सुना था प्रेक्टिस मेक्स यू परफेक्ट ऐसी थोड़ी न रखना है है ना राधर राधर भी थैंक्यू सो मच एवरीवन मैं जो लोग पहली बार हैं तहे दिल से आपका स्वागत करता हूँ और मेरा उदेश आपको इंग्लिश से वो पहलू से रूबरू कराना जो सफलता के उस मुकाम तक आपको लेके जाएंगे जहां से लौट क कर आओगे तो सिर्फ सक्सिस के साथ रेडी एवरीवन तो प्रेक्टिस के लिए सभी लोग तयार ताबढ़ तोड तरीके से नाउन क्लास वन देखो भी या जीरो टू एडवांस आप लोगों के लिए रखा है आपके भाई ने ठीक है तो बस आई हूगा इस रेडी ताब है ना चलो बहुत ही बढ़िया तो अब सारी चीज़ों को तयार कर लेंगे बस एक बर खीच के शेयर कर दो शुरू में ठीक है फिर सारी चीज़ों को हम लोग पढ़ लेंगे ठीक है बहुत बढ़िया तो कल मैंने यहां से शुरुवात की थी है ना कल मैंने यहां से शुर जोरी है दिक्कत है वो लोग सुबह 7 बज़े आए लेकिन आज कुछ लोग नहीं आये थे चिंता गरस्त परिस्तिती में थे बढ़ ठीक है आएंगे मुझे बरोसा है मुझे आप पर बरोसा है खुद पर बरोसा और इस सेशन पर बरोसा है ग्रैमर को किस तरह से पढ़ना है अब बताएंगे कितने टाइप्स होते हैं फटा फट से देखते हैं कितने लोग तावड तोड़ सबसे पहले जवाब देते हैं क्या बात है ससी का कोई एक्जाम नहीं बचेगा अगर आप इस क्लास को अटेंड कर रहे हो मैं बोल रहा हूँ बस इतना मान लो ठीक है प्राइड के एक नंच पहल में एकर utmq क्रुप आप उसके बाद कलेक्टिव उसके बाद मटिरियल ऍडियर्स लास सट्वर negotiable यहीं पांचनना होण अभी लोगों ने बच्पन में पड़े थे, क्या हुता है, common ? क्या हुता है ? प्रॉपर ? क्या हुता है ? collective ? क्या इंक्या हुता है ? प्यार की बाथ हैं , जहां प्यार आता है लोग उमर जाते हैं सो common, proper, collective, material, abstract, सामानने था यही पाँच होते हैं, अच्छा, बहुत से ऐसे लोग भी हैं, जो आपको अलग-लग प्रकार के नाउन भी बताएंगे, कि सर एक concrete नाउन होता है, एक ये वाला नाउन होता है, एक पड़ोसी मुल्क का नाउन होता है, ऐसा नाउन होता है, आप मु collection के लिए पढ़ना है, तो इन पांच और नाउन की बात करेंगे, चीक है, मैं आपके सामने कुछ examples रखने जा रहा हूँ, ठीक है, आप लोग मुझे बताएंगे, बस कौन सा common है, कौन सा proper है, कौन सा collective है, बस इतना सा, जल्दी-जल्दी से, ठीक है, अरे बिलकुल भाई, session पूरा attend करो, बस मज़े से सब लोग, ठीक है, चलिए, तो पांच आप सब लोगों के सामने options आएंगे, और आपको बस fill करना है, कि sir, first है, तो जैसे, अगर मानलो second common है, तो आप लिखेंगे sir, two common, three ye, four ye, बस इतना कर देना है, ठीक है, फिर मैं explain करूँ, everyone, चलिए, तो प्यार से पढ़ रहे हैं, right, दुनिया का कोई भी exam जहां English important है, सारी चीज़े हम लोग यहां से पढ़ेंगे, and I assure you amazingly, चलिए भई, देख लो जरा फटा-फट से, पहले लिखा है boy, girl, king, queen, state, city, village, country, जरा अगर मैं आप से छोटी-छोटी चीज़े हैं पूछू, तो आप ल दिया जाएगा, जितनी भी लड़किया हैं सबको girl कहेंगे, जितने भी राजा हैं सबको king कहेंगे, जितने भी गाओं हैं सबको village कहेंगे, जितने भी शहर हैं सबको city कहेंगे, जितने भी राज हैं सबको state कहेंगे, जितने भी देश हैं सबको country कहेंगे, यानि ये कैसा ना जिसको समझ में नहीं आया, दुबारा से समझ लो, एक ऐसा नाम, जो किसी ग्रुप में, जितनी भी चीजें हैं, जितने भी लोग हैं, माल लो, आप सब लोग एक ग्रुप हो, everyone, और आपके ग्रुप में हैं पांच लोग, मैं किसी का नाम नहीं जानता, ठीक है, लेकिन पां लिखरी में, शामिल है, बात क्लियर है, चलिए भी या, दूसरा, बॉय का नाम निश्चित हो गया, राम, मीरा, ठीक है, कटरीना जिसको लिखना है, वो लिखने, कोई बात नहीं, अशोक, किंग का नाम, मुम्ताज, क्वीन, जैपुर, शहर, रामपुर, है ना, रामपु इनेट नेम, निश्चित नाम, किसी भी चीज़ का, उसे मैं प्यारे साथियों क्या कहूंगा, प्रॉपर नाउन, तो बिल्कुल इसको क्या कहेंगे, प्रॉपर, ठीक है, आदिस ज्यादा लोग, जितने ही आम मौझूद है, आपको एक बात बताता हूँ, बहुत प्यारी स्टाफ कलेक्टिव है, समझ गया भाई, आपका भाई, आपके मन की भावनाओं को समझ गया, लेकिन कॉमन और कलेक्टिव में क्या अंतर है, बहुत सारे लोगों का ये डाउट होता है, आईए इसको मैं समझाओं और जरा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, एवरीबडी, द लेकिन क्या, टीम, टीम, टीम बोला जा रहा है, उस खिलाडी को नहीं, तो टीम आपका हुआ, मैं कह सकता हूँ, अगर कॉमन नाउन एखटे होकर जो ग्रुप बनाएंगे, उस ग्रुप का नाम होगा वो कलेक्टिव, क्या कहते हो, कॉमन नाउन सामन नेता, एखटे होकर जो ग्रुप बनाएंगे, उसको मेरे प्यारे साथियो क्या कहेंगे, कलेक्टिव, देखिए, आज जो डाउट्स है न, वो खतम कर ले न, क्योंकि जो बेस आपको भाई बताएगा न, यहीं मिलेगा, टीम, कलेक्टिव नाउन क्यों हुआ, क्योंकि अलग-अलग प्लेयर क एक ग्रुप बना, उस ग्रुप का नाम, तो ग्रुप का नाम है, वो कलेक्टिव है, प्लेयर कौन सा नाउन हुआ, प्लेयर कौन सा नाउन हुआ, प्लेयर कौन सा नाउन हुआ, प्यारे साथियो, कॉमन, हाँ या न, लेकिन अब जो मैं पूछने जा रहा हूँ, बहुत सा लोग जहां plural शब्द आता है confused हो जाते हैं इसलिए मुझे ये questions हो जा और इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ देखिए player common है team collective है क्या सर players को collective रखें कभी मत कीजिएगा भाई हमने player का players कर दिया तो रहा तो common बस वो क्या बन गया plural common noun आदिस से जादा लोगों को ये हमेशा doubt रहता है और I hope आप लोगों का doubt clear हो गया होगा मेरी बात समझ में आ रही है तो अगर plural noun है common तो उसको जबरदस्ती collective मत बना देना क्योंकि collective group का नाम होगा collection group का नाम होगा clear है दोस्तो बहुत अच्छे तो आपको समझ में आ गया होगा ये कौन सा noun है मेरे प्यारे साथ ही हो बिलकुल सही बात इसको हम लोग कहेंगे collective noun इसको हम क्या कहेंगे collective noun clear है कोई दिक्कत किसी को नहीं होगी ठीक है अच्छा ये क्या gold silver plastic जैसे बोला है पच्चास तोला याद है वो वास्तव में डायलोग AI देख रहे है क्या पच्चास तोला तो gold की जो chain थी chain किस से बनी थी gold से gold क्या है material मेरी बात समझ में आ रही है ये pen बना है plastic से तो pen material नहीं है material क्या है plastic है मेरी बात से सब लोग agree कर रहे है everyone high आ ना चीज़ें बहुत बढ़िया तो जिन से दूसरी चीज़ें बने सीधी बात इतना ध्यान रखना जिन से दूसरी चीज़ें बने वो कौन सा ना उने material clear है चलिए बईया भाव वाचक संग्या आ गई अंत मैं abstract now सीधी बात जिन चीज़ें को feel करते हो वो abstract है बात खतम ठीक है सीधी बात जिन से क्या है feeling जूडी है अब देखो आप बोलो सर एक्षन कौन सी feeling है मन में एक feeling आती है मैं यहाँ पर एक चीज़ clear कर दूँ हमेशा ध्यान रखना देखिए कुछ लोग मानते हैं कि नहीं सर जो feeling है कि यवल वही abstract है नहीं जो intangible है जिसे हम touch नहीं कर सकते हैं महसूस करते हैं अब महसूस emotion भी हो सकते हैं ठीक है यहाँ T रह गया laughter है यह ठीक है T miss कर दिया मैं ठीक है तो यहाँ पर it's laughter तो देखिए भई एक point ध्यान रखिएगा सभी लोग feeling action quality या state अगर कोई भी noun इन चारो categories में कहीं भी आएगी अगर कोई भी noun इन चारो category में कहीं भी आएगी उसे क्या रखेंगे abstract बात clear है कोई दिक्कत किसी को नहीं होगी खतम बात पहली class में यह बात आप लोगों को अच्छे से समझना है common common noun क्या हुआ cricket खेले होगे यार गली cricket के हम लोग बेताज बात्सर है वहाँ कोई कितना बड़ा player को नहाज है हम से कहाँ जीतता था याद है तो गली cricket के अपनी नियम थे अपने क्या कि भाई 7 लोग इखटे हुए या 11 लोग इखटे हुए वहाँ ये नहीं था 11 की एक टीम ही होगी टोटल 11 है चलो 5-5 की टीम बना लो एक बच जाता था उसे क्या बनाते थे एक बच जाता था उसे क्या बनाते थे दोस्तों तो बिलकुल उसकी अलगी शर्त है कि भाई अपन common है अपन A टीम से भी बेटिंग करेगा B टीम से भी और दूसरा कि मैं भाई लेग में और ओफ में फिल्डिंग नहीं करूँगा कीपिंग करूँगा बस याद आ रहा है है ना और एक ओवर फेकना है एक ओवर बॉलिंग सब चीज अलगी शर्त हों थी थी तो common मनने के बड़े फाइदे थे तो उसको common क्यों कहा क्योंकि वो A टीम में भी और B टीम में भी मेरी बात समझ में आ गई होगी सबी लोगों को right so that's an important part common मतलब individual नाम specified name हो गया ठीक है यानि ये एक ऐसा नाम जो हर एक चीज को equally दिया गया और ये हो गया specified name ये group का नाम ये इसका नाम भाव का और ये हो गया clear है आगे बढ़े बहुत बढ़े है क्या बात है क्या बात है सभी लोग clear हो रही है चीज है amazing, shandar, mazah आ रहा है बहुत ही बढ़े है आगे बढ़े है तो पहले doubt clear है तो अभी question के answer भी तो करोगे देखो मैंने क्या बोला था आपके लिए specially plan किया है तो अब जैसे पढ़ोगे वैसे question चलिए भई आ फटा-फट से देखेंगे so here comes the first question everybody in front of you there have been many efforts to secure the freedom of expression identify the noun freedom कौन सा noun है जल्दी से जवाब दो freedom कौन सा noun है जल्दी से जवाब दो let's see कितने लोग इसका सही जवाब देते है बहुत ही बढ़िया great, amazing, शांदार तो अगर देखें क्या freedom proper नाम है क्या freedom collective नाम है क्या freedom common नाम है क्या freedom abstract noun है भाई कौन सा material है यह तो यह तो गया अच्छा आजादी कोई ऐसी वस्तू तो है नहीं जिसको दिखाओगे कि देखो हम आजादी लेकर आए हैं आजादी महसूस होती है भलो हाई या ना, अगर agree करते हैं तो बिलकुल answer क्या लगा दोगे abstract noun, clear everyone तो जिस नाम को या जिस चीज को मैं महसूस कर रहा हूँ सामन्यता वो मेरे लिए क्या है abstract noun, चलिए अगला question, come on let's see, advice कौन सा noun है एक बार फिर से बताएंगे सबी लोग अब सर ये तो खतरनाक बात हो गई अब सर ये तो बड़ी खतरनाक बात हो गई, बताओ सरा common proper material abstract common proper material abstract फटाफट बताएं, बहुत ही बड़ी आशानदार दोस्तो noun आपका मतलब आप इभी देखना, मजा आने वाला है मुझे भरोसा है आप पर और खुद पर, बस session को अंत तक attend करो, इतना भरोसा दिला दो कि भाई के लिए बस तुम अंत तक हो common, अच्छा एक बात बताओ आपका पड़ोसी आपको सला दिन बर देता होगा ए रे बाबा, पढ़ ले रे बाबा है ना, तो एक दिन गोला एक सला दे दी, कुछ लोग बोलते हैं ना एक सला, पहली बात सला को गिन सकते हो कहा यह सबसे बड़ी विडंबना है जीवन की सर, we have often said in Hindi, कि उसने मुझे एक सला दी भाई, ऐसा कुछ नहीं होता है एक सला अगर देता, तो चार सलाएं भी देता, लेकिन कभी ऐसा हुआ है नहीं हुआ, तो सला is uncountable प्लीज, ठीक है, अब advice को देख तो सकते नहीं, कि सुन्दर है या सुन्दर है, मतलब अगली है है ना, तो इसको हम लोग किस में count करेंगे, abstract में, very well done everyone एक बार फिर से सबी लोग सही है, clear है तो I hope बातने clear हो रही है, अगर समझ में आता जा रहा है, तो like share करते रहे दोस्तों को बुला लो, अंग्रेजी, जो यहां मिलेगी, इस channel पर, और भाई के साथ मज़े होने वाले है ठीक है, चली, आगे बढ़ते हैं अच्छा, इसको और भर्दो जरा थोड़ा सा ग्यान तो तुम लोग का देखी लें, क्योंकि अभी types देखें न, तो types के आधार पर यहां क्या आ रहा है, देखो जल्दी से they fired the blank of shots आप लोग उने movies में देखा होगा जैसे वो, वो देखियें न, बडी मा, याद है तो जो जो लोग नहीं जानते, न, बुलट्स, शोल तो मचलियों के लिए होगा, मैं देख रहा है, कुछ लोग बुलेट्स लगा दी है बड़ी मां से बुलेट से आजार है बट उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं that is called holy, भूलना मत कभी क्या बोलते हैं उसे holy, गंजो गनी तो बुलेट को एक साथ इस तरह से fire करना that is holy बोलो बात clear, नई चीज़ें सीखना यही उद्देश है और एक्जाम में ऐसे ही कुश्यन आएंगे, ठीक है आगे बड़े हैं, बहुत बड़े हैं मजा आया, चलो पर एक और जल्दी से बताओ विलंदब लेंग, क्योंकि फिर डाइप उसको हटा के अगले सेगमेंट पर आएंगे जो अगली बात बताओंगा, वो है, वो जीवन का सब्ते है तो अगली बात मिस मत करना Owing to heavy thunderstorm, the blank of trees was fallen on the road तुरंट बताओं सीधी बात पूछ लेताओं पेड़ पौदों के ग्रुप को, गुठ को जुड है जुड है, उसको क्या कहते है constellation, clump, caravan, या caravan, या range चल्दी से बताओ एक काफी famous गाना आया था जानी का ले चले तुम्हें तारों के शहर में याद है न, तारों का शहर यही होता है यानि group of stars is called constellation, right clump किसे बोलते हैं वहीया clump मतलब पेड़ पौधों का समूँ, इसको groove भी कहते हैं ठीक है, groove भी, लेकिन छोटे-मोटे जो पेड़ पौध है clump होगा, caravan, काफिला हो गया range मतलब latest range है, jeans का भाई, खरीद तो answer क्या हो गया, clump, remember this, ठीक है अब देखिए, ये error detection में भी आ सकता है जैसे, owing to heavy thunderstorm, the caravan of trees was fallen दिख रहा है, तो अगर error detection में आएगा तो आप क्या बोलोगे sir भई, trees के group को caravan या caravan नहीं बोलते हैं समझ में आ रही है मेरी बात, तो इस तरह से question भी आपको exam में देखने मिलेंगे, I hope it's clear to everybody ठीक है मेरी बात समझ में आ रही है, इस पश्टता clear है अगर चीज़ें clear है न तो भाई के साथ बस regular रहना है ताबड़ तोड़ पढ़ना है, ठीक है, चलो अब आते हैं सबसे important बात, मैंने क्या कहा वो बताऊंगा, जो लोग बता नहीं रहे हैं बस चल रहा है, मैंने आपको types बता दिये सर, question ऐसे आएंगे, ठीक है लेकिन noun से question कैसे आते हैं, ये पता चले तो guys, आपके सामने ये 5 pillars हैं noun के जो question आते हैं, वो इन 5 categories से आते हैं क्या-क्या? inappropriate words आज कल अभी देखा, caravan पेड़ पौदों के लिए क्या था? clump था, तो this is called inappropriate शब्द की गलती, मेरी बात समझ में आ गई दूसरा, ये काफी जादा use होता है, इसके लिए मैं example बता हूँ, अभी सुबह मैं पढ़ा रहा था एक error detection, 7 बज़े vocab show होता है तो भाई जितने लोग हैं, 7 बज़े कल से आजाओ मतलब, है ना, जोड़ना है सबको सुबह 7 बज़े, चलिए भाईया sign माने होता है चिन और signature का मतलब आप जानते हैं, जो sign हम करते हैं अब वहाँ question था कि sir sign किये उसने, और हम लोग sign ही बोलते हैं, हाँ या ना लेकिन sign is not a complete word यह वर्ब की तरह भी use होता है, चिन को बोलते है symbol भी हो जाता है, तो signature की बात है, तो signature ही लिखेंगे, मेरी बात समझ में आ गई, ठीक है तो यह चीज को please ध्यान रखिए का यह काफी important है, इन incomplete words पूछे जाते हैं, तीसरा होता है, superfluous भाई, superfluous क्या है superfluous क्या है, कोई बता सकता है, नीवन जितने भी लोग यहाँ पर है, superfluous शब्द का मतलब क्या होता है, बस इतना बता दो, मसा आ जाए, मैं इसका उधारन आपको समझाओं, तो मैंने एक movie देखी थी, once upon a time in Mumbai आप लोगों ने भी देखी हूँ, ठीक है once upon a time in Mumbai में एक वो सीन था, जब सुल्तान मिर्जा कंगना रनाउट से मिलने जाते हैं, she was very famous actor in that movie, in that movie मूवी में भी, तो पहली बार मिलने जा रहे हैं, तो भाई, बोलता है ना उसना बोला, 25 पैसे का, 12 आने कुछ ऐसा था, इतना सस्ता गिफ्ट थोड़ी ना लेके जाएंगे, तो वो 12 आने यानि 25 पैसे की कीमत को 400 रुपे तक ले गए और फिर बोला, आँ, अब आया मजा, ला भाई 400 कदे क्या 25 पैसे की चीज को, अगर आप 400 में खरीद रहे हो, उसकी प्राइस बढ़ गई क्या तो आप बोलो, के सर, खरीद तो सकते है ना, खरीद तो सकते है, लेकिन वो बे, वेस्ट है वो वेस्ट है, that's called superfluous, कई बार इंग्लिश में एक शब्द complete meaning दे रहा है, हम उसके साथ दूसरा शब्द भी लिख रहे है so, वो क्या होता है superfluous, उससे related question होंगे noun and its number मतलब, singular, plural से related और apostrophe, ये पाँ चीज़े हैं इस पर ध्याम देंगे, ठीक है बहुत ही बड़या, बहुत बड़या, clear है सबी लोगों को, चलिए तो अब आते हैं, सबसे पहले inappropriate words पर जो बताऊंगा न, इतिहास गवा है और आप लोग भी साक्षी रहोगे कि जो अंग्रेजी आप पढ़के गए, एक्जाम की लिए थी ठीक है, अभी superfluous भी आएगा तब explain कर दूँगा, attention ना लो, पर ध्यान से सुनो नेतिक कोई बात नहीं, ठीक है मिरे दोस्त, चलिए everyone, please focus करेंगे in appropriate words पूछता जाऊंगा और देखते जाऊंगा है ना, नजर हटी तो दुरगटना गटी शांदार चीज़े हैं, जरा देखिए apparel शब्द कई बार हमने सुना होगा, अच्छा कपड़ों से related पहले बातें कर रहे हैं हम लोग, ठीक है क्योंकि सामने ता कपड़ों का जमाना है अपैरल का मतलब क्या होता है, तो देखिए मैं आपको बताता है, जहांगा हिंदी आप लोगों के लिए भाई ने लिखी है, मतलब समझ रहो न, efforts काफी ज़्यादा दिये जा रहे हैं, तो आप लोग ज़रा ध्यान देना, अपैरल का मतलब होता है होते कपड़े हैं, सामने ता इसको पोशाग बोलते हैं, दुकांदारों का शब्द है यानि generally जो shopkeepers होते हैं वो शब्द का use करते हैं ठीक है, दूसरा word आता है attire, please ध्यान देते चलना everyone यहीं से exam के question है अब मैं इसको यह नहीं बोलूँगा, wedding apparel, wedding cloths नहीं, इसको क्या बोलते हैं, wedding attire, किसी विशेश अवसर पर अगर हम कोई dress पहनते हैं, उसे बोलते हैं attire ध्यान से सुनते चलना everyone PDF मिलेगी, बस इतना ध्यान दखना, ध्यान से सुनो foundation batch कल से start था लेकिन ठीक है, मैं बिलकुल बता दूँगा, जानवी, wait wait for my reply, ठीक है, अभी बस सुन लो please है ना, ठीक है please है ना, सुन लो बस, कोई बात ने तो ये दोनों clear है, ये दुकानदार का शब्द हो गया, ये special event के लिए कपड़े हो गया next is finery, आपने कभी रनबीर सिंग साहब को देखा हो, तो आपको finery का protection, example ओधारण वही मिलेगे देखे हो ना, चटकते बटकते, अलग ही design मतलब जिस तरह से वह उस कपड़े को पहनते हैं, कोई और पहनता भी नहीं, बहली बात और सिधी बात ये है, कि वो finery क्या है, मतलब चमकीले और बहुत ही मतलब शांदार वस्तर या गहनों को बोलते हैं काफी जादा जो क्या है, शाइनी है है ना, चमक धमक, अलग ही design finery, देख रहे हो ना सब लोग, difference देखिएगा, शब्दों में क्या अंतर है, जो exam में आते हैं next is costume, तो हम लोग जानते हैं किसी विशेश काल या क्शेत्र में जो कपड़े पहने जाते हैं basically drama वगरा में costume आपने देखा होगा, है ना, drama वगरा में costume आपने देखा होगा, very well done next पर आते हैं cloth, बहुत सारे लोग cloth और cloths में difference confuse होते हैं बहुत सारे लोग cloth और cloths के difference में हमेशा confuse होते हैं clear कर दू, cloth माने बिना silah हुआ कपड़ा, यानि एक कपड़ा जो सिला हुआ नहीं है समझ गए, और हम लोग जो wear कर रहे हैं, वो क्या है, cloths है समझ गए सब लोग, ये stitched है ये unstitched है, बस clear, तो cloth और cloths का difference clear होगा, सबको, चलिए भी address generally ये जो word इजात हुआ था, वो females के लिए, ठीक है या फिर day night के लिए, आजकल काफी use होता है, night dress के रूप में इसका use करते हैं, सामन ने था, but this word is basically for females, है न देखिए, उसी तरह garment शब्द males के लिए use होता है हाँ, अब होता क्या है कि सब लोग सुनते हैं कि, हाँ भई ये garment की shop है, सब कुछ मिल रहा है हाँ, हाँ न, male, female, बच्चों के लिए, सब के लिए, but, actual में, this word is meant to be for only males clear है, ध्यान रखने की कोशिश सभी लोग करें, ठीक है, गाब सर, इतने सारे होता हैं, भाई, यही तो English है तब ही तो बोलता है, हम लोग के marks क्यों कट जाते हैं, क्योंकि हम इन चीज़ों पर ध्यानी नहीं देते हैं, कि इस तरह के question बनते हैं, गाब का मतलब क्या होता है सामने था, बोलते हैं न, एक जैसे कपड़े कोई पहने हुए, मैं आपको गाब, संस्थागत, और्गनाईजेशन के जितने लोग हैं, सेम कपड़े जो पहन रहे हैं, उसको बोलते हैं, हम लोग गाब, ठीक है सूट, सब लोग जानते हैं, किसी चीज़ को सूट क्यों कहेंगे, कोट, पैंट है ना, या थ्री पीस है, तो तीनों चीज़ हैं, सिमिलर कपड़े से ही बने, so that is called सूट, एक ही कपड़े से बने वस्तर, I think it's clear, देख सकते हैं कितने सारे शब्द हैं कपड़ों के, बात समझ में आ रही है, डेली क्लास चले की, लेकिन एक बार शेर करके इसको 1000 प्लस फटापट पहुंचाओ, इतना आप लोग भाई के लिए कर सकते हैं, इतना मुझे उम्मीद है, ठीक है, डेली क्लास 9 बजे होगी, that's what you need to do, ठीक है चले, तो I hope आपको कपड़ों के कितने सारे शब्द मिल गए होंगे, like और share एक बार एक बार खीच के बस, थोड़ा सा, है ना प्रेशर आप लोग देंगे, तो definitely तो अपैरल, अटायर, फाइनरी, कॉस्ट्यूम, क्लॉद क्लॉद्स, ड्रेस, गार्मेट, गाब, सूट बहुत सारे लोगों ने, ये शब्दों सुने तो थे, लेकिन हाउ, है ना, मिल गया, अच्छा, लास्ट आता है यूनिफॉर्म, स्कूल वगरा के लिए सामानेता, हम लोग यूनिफॉर्म शब्द का यूज करते हैं, सामानेता, है ना, ये भी होता है, ये लगबग गाब की तरह ही होता है, ठीक है, लगबग गाब, बट ये ओफिशल है, है ना, ये थोड़ा सा नेगेटिव चीजों के लिए भी हम लोग यूज कर लेते हैं, ठीक है, कि या एक डाउट क्रियेट हुआ, जब कंट्री के बीच में डील होती है, तो साइन किया जाता है, क्योंकि वर्ब का यूज होता है, डील साइन हुई, साइन हुई पूरा वर्ब, सिगनेचर नहीं, सिगनेचर एक विक्ति विशेश करेगा, समझ गया नहीं मेरे भाई, हाँ, that's what the point is, चलिए भाई, क्लियर है तो यह inappropriate words, PDF में मिलेंगी टेंशन ना लेना, अधरवाईस, टेलिग्राम जरूर जोइन कर लेना, सब लोग, ठीक है, चलिए आगे आजाओ, कुछ और words देखलो, फटा फट से inappropriate, client मुवक्किल सुना होगा, वकील साब, client आगया है, है ना, एकदम client से पैसा वसूल कर लो मैंने वही बताया, पारोल भी है ना गाहब और uniform में difference, वो negative हो जाता है सामानेता ये, official और formal शब्द में uniform का use करते हैं next, customer, ग्राहक क्या बात है, अच्छा देखो, आप लोगोंने एक brand का नाम सुना होगा, shoppers top है ना, तो shoppers मतलब खरीददार, सामानेता जो market में होते हैं सामानेता जो market में लोग घूम रहे हैं, खरीददारी करने के लिए उन्हें हम कहेंगे shoppers buyers क्या होते हैं, देखो, buyer और shopper में अंतर हैं, जैसे मैं market क्या कपड़े खरीद रहे हैं, आम शोपर purchaser और buyer almost same है they both are almost same, ठीक है clear है, बहुत ही बड़िया error आजाओ भई यह गलतियों के शब्द बड़े मज़ेदार आने वाले हैं, ठीक है ज़रा गोर करना error, fault, lapse blunder यह को रहे हैं, विनाल नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, अभी practice भी मज़ा आएगा error माने क्या होगई, तुर्टी अकसर आप देखते हो कि sir, हमारे exam में तो error detection आते हैं, इसमें क्या तकनीकी बात हो गई, कुछ लोग अभी दिमाग लगा कर मुझे पूछ लेगे और बहुत बढ़िया तो गाई, ध्यान दीजिए का, हम error उस word को relate करने के लिए यूज करते हैं, जहां बात किसकी होती है technical गलती है या एक process के थुरू गलती है हम error detection solve करते हैं, एक process के थुरू ही तो गलती होती है, बोलो हाई या ना तो इसलिए उन्हें error detection कहते हैं सामाने था, error detection या common errors error detection आप technical या नी computer भाषा में, किसी machine में कोई गलती है, उसे भी बोलते हैं, fault अच्छा, machine के लिए fault होता है, नहीं ये technical गलती के लिए आएगा सामाने था, किसी machine में या कोई विक्ती ने कोई कलेश कर दिया है ना, it was a fault उसने ये fault निप्टा दिया है ना, उसकी वेज़े, ये fault हुआ है ठीक है lapse, छोटी सी भूल चूक जिसे बोलते हैं, है ना, हिंदी में तो छोटी भूल, कोई भी छोटी भूल हो जाया, उसे बोलते हैं blunder अभी जब superfluous की बात मैं कर रहा था तो मैंने देखा, कुछ लोगों ने लिखकर भेजा big blunder है ना, बड़ी भूल इस तरह की बाते हैं हुई, है ना तो, हाँ, बिलकुल सूरज एकदम starting से, मेरे दोस्त, जीवन में इससे starting क्या होगी दक्का मार वाली बात हो रही है, तुम लोगों को भूल, laps, छोटी भूल fault, मशीनी शब्द है सामने ता error, एक process के दुरू जो गलती हो, ठीक है, आगे बढ़ें, बहुत बढ़ें बिलकुल laps in concentration देखो, जब, कजब अभिलाश, नेतिक, great आगे बढ़ें, practice question आने वाला है आपके सामने, और आपको बताने इसमें क्या गलती है, the dog saw it shade in the river, फटा-फट से बताईए इस sentence में क्या गलती है, अब आई ना बात अब आया ना मज़ा, come on तुरंत जबाब दें बहुत ही बढ़िया शांदार जबरदस तो देखिए गाईस, यहां मैं आपको समझाने जा रहा हूँ दो words, ठीक है, ध्यान से देखिएगा exam के लिए जरूरी है, एक होता है shade, एक होता है shadow, तो भहिया river में वो अपना प्रतिबंब देखेगा, या shade देखेगा बताओ जरा मिल गलती मिल गई होगी, देखिए, मैं बता रहा हूँ exam में question कैसे बनेंगे exam में question कैसे बनेंगे तो shade आश्रह, एक परकार का यहां क्या होगा, shadow, so this is the question being asked in your examination, like समझ गए सब लोग बहुत अच्छे, अगले question पर आते हैं, चलिए भई, a group of girls, आओ भईया बाओ भईया, आओ भईया a group of girls went to the class teacher, जल्दी से बताएं क्या गलती है, a group of girls went to the class teacher, जल्दी से बताएं क्या गलती है बहुत ही बड़िया दोस्तों, बहुत ही अच्छे, शांदार एकदम, ताबर पतोड तरीके से आप लोग जो चीजों में हनुभव लेकर आएं है वो बड़ा ही कमाल है तो मैं देख पा रहा हूँ, यहां पर बहुत सारे लोगों ने सही और सटी का आंसर कर दिया है, ठीक है चलिए, चलिए तो देखिए भईया, लड़कियों के जुण को गुरुप नहीं कहते हैं, है ना बहुत बड़ा लड़कियों को जुण को गुरुप नहीं कहते है, इसको क्या कहते हैं इस इस पॉल्ड वैवी ठीक है, second sentence clear थर्ड देखो, इसका जवाब देने वाला व्यक्ति विजेता बनेगा, इतिहास रचेगा राहुल प्रेजेंटेट अब बंच ओफ फ्लार्स तुदे चीफ गेस्ट, कमान अबरिबड़ी कमान तुरंत बताएं, बहुत ही कमाल का क्वेशन है एक्जाम के लिए सीदे राहुल प्रेजेंटेट अब बंच ओ फ्लार्स टु दे चीफ गेस्ट, अबरिबड़ी, क्या जवाब हो सकता है इसका, राहुल प्रेजेंटेट अब बंच ओ फ्लार्स तो गाईस, हम लोग बोलने में तो बोल सकते हैं, बंच लेकिन बंच होता है कीज का ग्रेप्स का फ्लार्स के बंच को बंच नहीं कहेंगे और इस पूरे को हटा कर सीधे लिख दो बुके क्या कहते हो काम हो जाएगा के नहीं ये लो बुके स्वागत है सर आईए माल्यारपन कर दिया समझे लो तो बंच ओफ फ्लार्स अचा कुछ लोग मैं देख रहा हूँ सर यहां पर फ्लार कर दो बंच तो फ्लार का बनेगा भाई एक फूल का बंच बनाओगे कमाल करते हो भाई तुम है राहूल प्रेजेंटेड अब बंच ओफ फ्लार्स तुदे चीफ गेस्ट उसकी जगह क्या लिखेंगे बुके मेरी बात समझ में आ रही होगी सभी को अगला क्वेश्चन अन वाट ग्राउंड यू आर सेइंग सो तुरंत बताओ भाई यह क्या गलती है देख रहे हो न रे देख रहा है न बिनोध क्वेस्टन कैसे आवत रहे यह पढ़ना है हमको चलिए अब यह कमाउन गालेंड फ्लार्स कर सकते हैं न अच्छा देखो प्रेजेंट कर रहे हैं चीफ गेस्ट को तो हाँ ठीक है गालेंड भी बूल दो बट बेटर वर्ड बुके होगा वाँ थोड़ा सा अंग्रेज वाली फीलिंग लाना चलिए ध्यान देंगे इंग्लिश में ग्राउंड मतलब ग्राउंड प्ले ग्राउंड लेकिन यहां वो क्या बोल रहा है तुम किस आधार पर ऐसा कह सकते हो क्या कि वो मेरी हो ना सकी तो आधार के लिए हम लोग ग्राउंड नहीं किसका यूज करते हैं ग्राउंड का आई होब इस क्लियर टू एवरीवान तो ग्राउंड मतलब आधार तो यहां ग्राउंड आ जाएगा बहुत अच्छे दोस्तो चलिए भईया मैं जब स्कूल में था मुझे आज तक समझनी आया होम और हाउस का कभी पूछा भी नहीं और पूछा तो हमेशा लगबग ऐसा सुनाई देता था खुद का है तो होम है दूसरे का है तो हाउस है हम भी रटली है लेकिन बात में पता चला ये तो ब्रह्म था क्यों क्योंकि होम का मतलब घर घर तब तक नहीं बनेगा जब तक मैंबर्स नहीं होंगे फिर चाया खुद का हो या दूसरे का हो घर बोले तो फीलिंग परिवार तो सर हाउस क्या था हाउस बोले तो बिल्डिंग तो वेकेंट क्या होगा होम या हाउस तो डेफिनेटली दराइट आंसर वुड़ भी हाउस मेरी बात समझ में आगई सब लोगों को या नहीं ठेक है अब कुछ लोग एक और महानता का प्रतीक देंगे सर मैनी आ रहा है आपने होम्स लिख दिया है देखो गलती है ये भाई मैनी के साथ तो प्लूरल लिखना पड़ेगा ये सिली मिस्टेक्स कभी मत करना I have seen people committing such mistakes सर मैनी आ गया होम कर दो हाउस कर दो मत करना वेकेंट बोले तो खाली ठीक है आगे बढ़ें समझ में आगे पांचों क्वेश्चन एवरीबड़ी बहुत ही बड़ी आ बात समझ में आ रही है क्वेश्चन बात समझ में आ रही है चलिए अब आते हैं सुपर श्लूइस एक्स्प्रेशन जिसकी मैं बात कर रहा था देख भी मज़ा आने वाला है ठीक है तो पहला देखो क्या लिखा है कजिन बरदर सही है गलत है अच्छा कुछ लोग बोलता है कि सर बोलने में सही तो लग रहा है चचेरा भाई ममेरा भाई देखिए इंग्लिश में it's not about only cousin अच्छा किसी को cousin बोल रहे होगे तो indicate तो कर दोगे ना जैसे मैंने यहां लिखा ध्यान से देखिए he is my cousin brother मैंने लिखा he is my cousin brother भाई he का मतलब male ही हो गया तो male है तो भाई ही होगा तो brother की जरूरत क्या है समझ में आरे है मेरी बात या नहीं मेरी बात logically समझ में आरे होगी सबी लोगों को तो superfluous मतलब axis redundant redundant भी बोलते हैं इसको अत्यधिक जरूरत नहीं फिर भी लिख दिया that is superfluous आरे यह बात समझ में बहुत ही बढ़िया तो कुछ expression आएंगे जल्दी बताते जाना क्या गलत है ready सभी लोग तयार तो एक बार सभी लोग बोलेंगे बहुत के बिहारी लाल की जै एक बार share करो के we'll be exceeding thousand मुझे पता है बढ़ आप लोग कर सकते हो come on you can do this ठीक है भाई के लिए आंसर भी करें ऐसा नहीं है चलिए भाया अब आई बात इसकी सर हम इससे बड़ा परिसान है ये बिनोध हमको बड़ा परिसान कर दिया है काहे भी ये बिनोध परिसान कर दिया है समझाता हूं क्यों हमारे से पहले वाली जो generation है उन्होंने मतलब हमारे जीवन में ये आफ़त खड़ी करी आप कभी अपने पापा के फ्रेंड के आँ गए हूं जब छोटे थे पहली बार गए हूं तो आप उन्हें नहीं जानते वो भी आपको नहीं जानते तो अंकल आपसे पूछते हैं पिटा पिटा आपका शुब नाम क्या है तो हम भी बताते हैं हम तो भाई ये हैं माई गुड नेम इज भाई किसी का बुरा नाम होगा क्या सोच कर दे खुब नहीं तुम्हारा असुब नाम क्या है सूर्प नका no offenses but हाँ just giving an example कहने का मतलब नाम तो भाई अच्छा ही होता है का अच्छा क्या बुरा तो प्लीज हिंदी में मत बोलो शुब नाम बताओ अशुब नाम बताओ what kind of things are there no we should not choose them right so never use it next देखेंगे unexpected surprise everybody come on unexpected surprise sir कल रात को कल दिन में ऐसा हुआ मतलब unexpected surprise मिल गया मुझे तो मैं भाई expected surprise कौन सा होता है फिर तो confused है भाई कि sir expected surprise तो वो तो पता ही चल जाएगा तो surprise तो अपने आप में unexpected है why you should use surprise के साथ unexpected no need हटा हो से superfluous समझ रहे हो ना superfluous मतलब बोलने में sir सही लग रहा है लेकिन actual में logically उसका meaning सही नहीं है ठीक है next पर आते है advance notice देखो भाई देखो छुट्टी पर जा रहे हो तुम लोग ठीक है advance notice देकर जाना advance notice देकर जाना कई बार बोलते हैं भाई notice तो पहले ही दिया जाएगा advance क्या होता है कुछ नहीं हटाओ खतम clear हो रही है बाते हैं मजा आ रहा है बहुत ही बढ़िया next देखो sir अब आप कुछ नहीं कहेंगे क्यों sir हमने किताब खरीदी थी ट्वेल्थ में basic fundamentals of physics हमने पढ़ा उस किताब को five fundamentals और basic तो बराबरी है अंग्रेजी में ऐसा मत करना तो never use it ठीक है आगे देखो old memory इतिहास गवा है हम सबी लोगों की निजरों में बदा है क्या कि जो हमारी social media है so called है ना इसका पूरा श्रे हम लोग facebook को दे देते हैं तो facebook पे क्या होता है आज से 10 साल पहले तुम ऐसे हुआ करते थे है ना तो पुरानी photo निकाल के तुमको दिखाता है और वही photo दिखायागा जिसमें तुम सही में cartoon लग रहे थे और फिर अगर हम अच्छे लग रहे हैं तो हम क्या करते हैं 10 years back old memory my old memory भाई memory पुरानी ही होगी old करके क्या करेगा repost करते हैं reshare करते हैं कई बार आपने देखा होगा but you should not use it I hope you are getting my point ठीक है sir new memory भी तो हो सकती है दो memory की तुलना कर रहे हो हाँ कर सकते है तब आप use करो otherwise नहीं करना है ठीक है old record देखो भी यह another thing कई बार आपने देखा होगा लोगों को sir new record दो होता है मानना आप ऐसा मत बुलना sir new record नहीं होता देखे record पुराना ही होता है लेकिन मान लो किसी खिलाडी ने किसी का record तोड़ा जिस moment पर तोड़ा उस moment के लिए के वल new record होगा लेकिन बाद में उसे भी क्या कहेंगे record मेरी बाद समझ में आ रही है please ध्यान देना हो सकता है हम उसे new record बोल दे ठीक है download करो या फिर install हो गया रात 12 बजे के बाद download हो गया रात 12 बजे के बाद install हो जाएगा होता है ना तो फिर सर अब तो सर नहीं होगा देखे भाई वो आपकी अंग्रेजी लिटरेचरल नहीं है grammar को उसका कोई संबंद नहीं है update नए ही होगा खुद बताओ क्या जरूरत है अचा सर न्यू अपडेट आए तो वो भी गलत है update नहीं ही होगा old update तुड़ी ना आएगा समझ रहो तो update is अपने आप में complete मत करना उसके साथ छेड़ता नहीं ठीक है हाँ सर ये तो मतलब सर आप कितना भी कहलो हम नहीं समझेंगे मैंने भाई क्यों नहीं समझोगे आप class आए आप पूछ रहे हो सर ये बता दो सर ये हमारा answer है तो सर आप बोल रहे हो तो आप सोच कर देखो कि थोड़ा respect दे रहे हो ना नहीं सर दे नहीं रहे बस बोल ले हैं सर आपको तो सर और मैम दो शब्द ऐसे हैं किसी को हिज़त देने के लिए बोलेंगे वरना तो रामुका का बोला लेना या कुछ भी बोला लेना है एक्स वाई जट जो भी आपको ठीक लगे तो respected सम्माने नहीं है सर अपने आप में सम्माने नहीं ये शब्द है तो superfluous तो हुआ ना बोलो हाया ना तो इसलिए never use respected सर हाँ आप dear सर बोल सकते हैं और ये सही है तो जिल लोगों का descriptive exam होगा इस चीज़ का खास दियान रखें ठीक है शंकर कल संड़े है मेरे भाई ठीक है तो चिंतित ना हो आगे बढ़ें चलिए trend भईया usually होता है तो ये भी गया तो आपको देख रहा होगा चीज़ें final destination सर इसको मैं गलत नहीं कर सकता आप कुछ भी कहते रहना Hollywood वालों ने movie बनाई थी इस पर आप कैसे गलत करवा होगे वो थोड़ी ना ग्रेजी नहीं जानते उनकी तो भादशा है ऐसी कुछ feeling कुछ लोगे मन में आती हैं पढ़ते समय और मैं अभी कभी डर जाता हूँ मैंने भाई अब क्या करूँ फिर समझना होता है चीज़ों को दें कि इस चीज़ें समझने लायक हैं इसलिए मैं बोलता हूँ trend में रहो देखो क्या आ रहा है पढ़ने के लिए क्या आ रहा है सर यह तो सही लग रहा है लेकिन देखे गंतव्य हमेशा finally होता है गंतव्य हमेशा finally होता है तो final destination inappropriate है तो सर वो movie अच्छा उस movie में यहाद है ना सबकी death होती रहती है अलग-अलग कारणों से तो final destination as a idiom as a phrase मतलब death भी होता है समझ रहे हो इसी लिए we don't choose it समझ में आ गई वो final destination 5 बहुत बढ़ी है समझ गए तो देख रहे हो ना जीवन में देख रहा है ना पिनोध पस तो आप question देखें फटा-फट से इसके कि क्या-क्या गलती है बोलो हाई आना आओ भाईया आओ मोहन प्यारे जरा अरपित करो अपनी गलती है यहाँ within an hour's journey we will approach near new Delhi जल्दी से बताएं क्या कोई गलती है come on guys मजा आ रहा है या नहीं हाँ first class ही चल रही है noun शुरू किया कलकि स्रेफ introduction था लेकर introduction की लकाश जरूर देखना ठीक है come on guys तुरंद बताओ तो देखिए भाई अब सर यह तो बड़ा ड्रावना सा लग रहा है approach मतलब नजदीक पहुंचना और near भाईया भी आ रहे है तो देख रहा है ना विनोध देख गया तो approach और near एक साथ नहीं आएंगे this is superfluous I hope it's clear guys ठीक है बहुत अच्छे तो near is superfluous within an hour's journey we will approach New Delhi समझ गये तो question देख रहे हो ना CGL level आ रहा है मज़ा ऐसा ही नहीं है सरे वित्यास गवाँ है भाई वो पढ़ाया जाएगा जो selection के लिए जरूरी है और trust this guy मैं देखता हूं कुछ लोग बोलते हैं सर बोर्ड से देखें content पर भरोसा करोगे ना भाई के बस वो जरूरी है और यह भरोसा बनेगा कैसे जो delivery मैं आपको कर रहा हूं है ना content की वो आपको selection तक ले कर जाएगी तो यह मन सोचें सर बोर्ड है क्या है content पर भरोसा र मतलब previous year exams में पूछा गया है he asked supposing if he fails है ना if he fails had hate he would do what होना चाही जार्वेस what he would do that's what है है ना hate नहीं हो what है w is missing अच्छा जार्वेस कौन है जो इसका नियंतरन कर रहा है यह जो लोग पुराने हैं थोड़ा जानते होंगे चलिए अब यह कम आन तो supposing और if लगबग बराब मतलब देते हैं यह क्यों लिखना समझ गए तो एक बार फिल से supposing और if cannot be used together because यदी का आर्थ देते हैं तो यह superfluous हो गया हाया ना next आ जाओ the story should not exceed one of the important words of your one of the important questions for your examination come on guys the story should not exceed more than 200 words come on the story should not exceed more than 200 words अब जरा देखो exceed का मतलब जादा more का मतलब जादा बहुत नाइंसाफी है है ना बहुत नाइंसाफी है कितने आदमी थे सरकार exceed और more वो exceed और more तुरम सिर्फ exceed है समझ गे तो exceed आ रहा है तो है ना should not exceed 200 words more than की जरूरत नहीं है eliminate करते हैंगे समझ में आगी बात great this is really great next चलिए बिया this happened just exactly five years ago देख रहो this happened just exactly five years ago फटा फट से बताओ क्या गलती है come on बहुत बढ़े है बहुत बढ़े है मदुमिता रंजन प्यूश सुबर्ब गैस चलिए तो देखो हम लोग just or exactly देख रहे होंगे एक साथ आ रहे हैं क्यों लिखना this happened exactly five years ago या just five years ago दौनों मेंसे जो लिखना है चलिए next पर आ जाएं Samir was very friendly enough to help me when I was in distress अच्छा question है Samir was very friendly enough Samir was very friendly enough क्या कहना चाहता है विनोल्द तो Samir was very friendly or enough तो भाया friendly enough कर दो बस काम हो जाएगा very हटा दो या फिर enough हटा दो Samir was very friendly to help me अच्छा यहां ध्यान रखना आप very हटाना जादा अच्छा होगा क्योंकि very friendly to help me है ना very मतलब very friendly to help me थोड़ा सा है ना it doesn't sound good तो Samir was friendly enough to help me ठीक है वो जादा अच्छा है ठीक है पेरेंग के आधार पर तो हम लोग very को हटाएंगे परयाप्त के सेंस में क्योंकि बहुत है यहां sufficient का सेंस है क्योंकि आगे बात हो रही है है रीजन दिया है और रीजन के point of view पर enough जादा बैटर है ठीक है प्लीज ध्यान रखिए very superfluous चलिए वह यह यह बता दो जरा throughout the whole year देखना ही हम लोग बोलने में कितना यूज करते हैं अच्छा आप देखना हम लिखने में भी यूज कर रहे हैं इसकी विज़े से गलतियां हो रही है throughout the whole year there was not a single day without some violence बताओ जरा throughout the whole year there was not a single day without some violence जल्दी से बताओ very well done throughout भी लिख रहे हो whole year भी लिख रहे हो है whole भी लिख रहे हो गजब मतलब अंगरेजी को खतम कर रहे हैं देख रहे हो ना kind of coordination किस तरह से देखने मिल रहा है बहुत अच्छे तो ए में गलती है या तो बोलो throughout the year whole की जरूरत नहीं है दौनों मेंसे एक लिख सकते हैं या तो the whole year there was ये भी कर सकते हैं तो आप बस ये मानलो कि दुनिया में सब भूल जाओ regular रहना है selection लेना है तो regular रहना है बस ठीक है अब आते हैं gender of noun पर superfluous के बाद gender of noun की बात करें जादा नहीं करेंगे बस इसको देख लेते हैं फिर end up करेंगे ठीक है चलिए बई तो ऐसा देखो जाओ मत मैं क्या बहुत पूरा सुना करो आप बोलो तो खतम कर दूँगा मुझे कोई दिक्कत नहीं because I don't want to miss anything but मैं चाहता हूँ जो लोग अभी देख रहे हैं बाद में देख रहे हैं चीज़ों को दिहान से देखे है what is gender of noun देखे gender शब्द जब भी हमारे जहन में आता है sir male female और transgender हो गए तीन देखा होगा आपने but actual मैं logically सोच कर देखिए हम यहाँ gender human beings की बात कर रहे हैं क्या या noun की और भईया noun माने name था आदे स्यादा लोग अगर ये बात समझ जाया तो दुनिया ना बतल जाए नाम कितनी category में रखा गया उसकी बात हो रहे है समझ झรहो we are not talking about human beings कि वो तीन अलग category है वो अपनी category है वो human beings की है यहाँ नाम को कितनी category में रखा गया उसकी बात हो रहे है मेरी बात I think सब लोगों तक पहुँच रही होगी ठीक है कितने होते हैं सबने सुने हैं एक बार ब ठीक है, मैं बिलकुल बताते जा रहा हूं मेरे दोस्त, है न, हर चीज का हर्थ बताने का पूर्ण प्रयास है मेरे साथ, तो बस, ठीक है, masculine gender जो ऐसा नाम जो male representation करें, दूसरा feminine gender जो female को represent करें, ठीक है, और तीसरा क्या हो गया, neuter gender, अच्छा देखिए एक ऐसा नाम, neuter gender किस category की बात करते हैं, देखिए यहां हम यह बात नहीं कर रहे हैं कि यह कैसे हो गया, वो कैसे हो गया, यहां सीधी सीधी बात है, वो genuine यह बात यह है, वो समझ लो, इसको हम लोग he से represent करते हैं, he वाले pronoun से, इसको हम लोग she वाले pronoun से represent करते हैं, of course, neuter को it से represent करते हैं, और जितन तक उसे हम लोग 8 से ही देनोट करेंगे चाइल्ड हुआ, कंट्री हुई इवन एनिमल्स को भी, इस केटिगरी में ही हम काउंट आन करते हैं, I hope मेरी बाद आप लोगों को समझ में आ रही होगी ठीक है, and that's I think pretty well to understand, तो इसलिए मैंने क्या कहा, बेस, अगर का मतलब क्या हुआ, है ना, समझने की कोशिश करना, इंग्लिश में कॉमन जेंडर किसको रिप्रेजेंट करता है, कैसा मैं ना बोला, कुछ लोग बोलता ना बाबू शोना, अचा बाबू शोना अगर आम भाशा में बात करें, तो उसे हम लोग कॉमन जेंडर ही गएंगे, क्योंकि मेल को भी बोल सकते हैं, फिमेल को भी हैं के नहीं, बाबू ने ताना था या, ना बाबू आ ताना नहीं थाएगा, तो, जो क्योंकि आज सबजी अच्छे नहीं बनी है, समझरों? हाँ, तो कॉमन जेंडर क्या है, एक ऐसा नाम, जो मेल और फिमेल दोनों को दिया जा सकें, जैसे, टीचर, स्टूडेंट, डॉक्टर, प्लेयर, फ्रेंड, एनिमी, कोई भी हो सकता है, सामने ता जितनी पोस्ट है, वो सब आपको कॉमन जेंडर में ही मिलेंगी, है ना, खास तोर से ध्यान रखें, ठीक है, अब देखिए, क्वेस्चन जो एक्जाम का बनता है, वो ये है, सर ये ही हो गया, ये शी हो गया, ये इट हो गया, कॉमन जेंडर के लिए हम क्या यूज करें, अब ये प्रायरिटी की बात होती है, अब ये प्रायरिटी आई कैसे, ये भी जानना जरूरी है, कुछ चीज़ें फिक्स नहीं होती, कुछ चीज़ें चलन पर चलती है, मैंने देखा है, कुछ लोग बोलते हैं, कि सर ऐसा होता है, इसलिए ऐसा होता है, ये भाशा है, और यहाँ प्रात्मिक था चलन पर चलती है, मैंने बोला, जैसे मैं as a human being बोला, कि I'm not feeling well, किसी डॉक्टर को देखा के आता हूँ, तो आपके दिमाग में क्या हैगा, ये बोल रहे हैं, he's not feeling well, तो डॉक्टर मस्ट भी मेल, लेकिन जब मैं उसको, मतलब कोई विक्ती, या कोई मैम बोल रही है, या कोई भी female बोल रही है, आप masculine यानि he, और अगर he नहीं आ रहा है, तो she, और she नहीं आ रहा है, तो it, कभी भी the और they का use मत कीजिएगा, कभी भी the और they का use मत कीजिएगा, please, मेरी बात समझ में आ रही है, तो जब तक priority fix नहीं है, हम male को priority देंगे, अगर male word नहीं है, तो she को she नहीं है, तो they कभी नहीं होगा, because it's singular, अगर singular है तो, plural के लिए तो भाई यह दे ही आएगा, ठीक है, तो एक point ध्यान रखना, common genders are considered as masculine, until the gender is clear, ठीक है, until the gender is clear, and will be given priority using masculine pronouns, सारी चीज़ आपके सामने हैं, बहुत बढ़िया, सारी चीज़ें आपके सामने हैं, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़ें, that's great, example देख लेंगे, a student should complete, है ना, a student should completely utilize his time, तो student के लिए वहाँ क्या आगया, his आगया, बात कता है, ठीक है, clear है, I hope it's clear to everyone, तो gender of noun तक बात clear है, exam में question क्या आएगा, वो भी मैंने आपको बता दिया है, common gender से जो question बनेगा, वो ये होगा, clear है, चलिए, कल हम जो बात करेंगे, यानि अगली class में, वो बात होगी, possessive case की, ठीक है, possessive case से शुरुवात करेंगे, हम लोग चीज़ों की, ठीक है, तो इसको ज़रा पढ़के आईएगा, हाला कि PDF में आपको ये possessive case मिल जाएगा, लेकर हम फिर भी discussion, लाग ले गलास से शुरू करेंगे, अच्छा, एक बात, अगर way of learning समझ में आया है, और आप भाई से पढ़ना चाहते हैं, आप इस बैच को जॉइन कर सकते हैं, भाई के लिए, for trust, and don't worry, you're gonna learn a lot of things, ठीक है, तो आप इस बैच को purchase कर सकते हैं, क्योंकि ये SSE CGL के लिए target है, 19 तारिक से शुरूर है, आपका भाई इंग्लिश देखेगा, इसमें Y278 code के साथ, मेरे referral code यूज कर सकते हैं, इसके साथ, ये है आपका महापैक, अगर आप multiple SSE exams की तियारी करें, तो आप महापैक enroll कर सकते हैं, ठीक है, अच्छा, इसमें एक important बात ये है, अगर आप मेरे code से यूज करते हैं, which is Y278, आज महापैक, तो आपको दो benefits होंगे, कि अगर आपका selection हो जाता है, जो की होगा, तो आपको इसकी free refund हो जाएगी, है ना, तो free refund हो जाएगी, इसके लिए code क्या लगाना है, Y278, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, थैंक यू यार, amazing, शांदार, मज़ेदार रहा, सफर, इसी तरह से जुड़े रहेंगे, सभी लोग, बहुत मज़ा आने वाल है, और please परेशान मत हो येगा, I am here to help you out, और यह मत सोचू कि, board से बढ़ाना, या कहां से बढ़ाना है, जहां से बढ़ाएगा, रहा हूँ, due to some medical emergency, तो Tuesday को आज आना यार है न, please, ठीक है, so that's all, thank you so much, take care, class 9 बज़े रहेगी, और इसी तरह से आप जुड़े रहेंगे, जहिंद, रादे रादे, and yes, वो निश्चे बहच अगर आप जुएन करना चाहें, तो आप मेरा referral code यूज़ कर सकते हैं, y278, ठीक है, take care everyone, God bless you, thank you, अच्छा, अगली class आशुतो सर की है है न, आजाओ उसी में,